हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं समाज सुधार अभियान से संबंधित कुछ Important Question जो कि आपके आने वाले एसएससी या फिर रेलवे के एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, Brahm Samaj की स्थापना किसके द्वारा और कहाँ की गई थी? इसका उत्तर है कलकत्ता में राजा राम मोहन, राजा राम मोहन के द्वारा Brahm Samaj की स्थापना कलकत्ता में की गई थी। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, Brahm Samaj की स्थापना कब हुई थी? तो Brahm Samaj की स्थापना 1828 में कलकत्ता में किसके द्वारा हुई थी? राजा राम मोहन रॉय जी के द्वारा। आधुनिक भारत में हिंदू धर्म के सुधार का पहला आंदोलन कौन सा था? तो इसका जवाब है Brahm Samaj. Brahm Samaj ही आधुनिक भारत में हिंदू धर्म के सुधार का पहला आंदोलन था। इसके द्वारा आपको पता ही कि सता, सती प्रथा इत्यादि को खत्म किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, Brahm Samaj का विरोधी संगठन कौन सा था जिसने सती प्रथा व अन्य सुधारों का विरोध किया था? तो वो कौन सा संगठन था जिसके द्वारा Brahm Samaj का विरोध किया गया था? वो था धर्म सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? इसका जवाब है राधाकांत देव। राधाकांत थे, देव थे धर्म सभा के संस्थापक। सती प्रथा का अंत कब हुआ था? सती प्रथा का अंत 1829 में हुआ था। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किसका रहा था? तो सबसे अधिक प्रयास इसमें रहा था राजा राम मोहन रॉय के द्वारा। Arya Samaj की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो Arya Samaj की स्थापना हुई थी 1875 में मुंबई में। Arya Samaj की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो Arya Samaj की स्थापना की गई थी स्वामी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। Arya Samaj किस प्रथा के विरुद्ध था? तो Arya Samaj जो है वो धार्मिक अनुष्ठान और मूर्ति पूजन के विरुद्ध था। 19वीं सदी में भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे माना जाता है? तो 19वीं सदी में भारतीय पुनर्जागरण के पिता राजा राम मोहन रॉय जी को माना जाता है। राजा राम मोहन रॉय का जन्म कहाँ हुआ था? तो राजा राम मोहन रॉय का जन्म हुआ था राधानगर, जिला वर्धमान में। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम था मूल शंकर। तो उनका मूल नाम ही क्या था? मूल शंकर। राजा राम मोहन रॉय के इंग्लैंड जाने के बाद Brahm Samaj की बागडोर किसके द्वारा संभाली गई थी? तो राजा राम मोहन रॉय जी जब इंग्लैंड गए थे तो Brahm Samaj की जो डोर है उसको लीड किया गया था रामचंद्र विगावागीश के द्वारा।
किसके प्रयासों से ब्रह्म समाज की जड़ें उत्तर प्रदेश, पंजाब व मद्रास में फैली? तो इसका जवाब है केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन के द्वारा ही ब्रह्म समाज की जो जड़ें थी वो उत्तर प्रदेश, पंजाब और मद्रास के एरिया में फैली थी। अट्ठारह सौ अठारह सौ पंद्रह में कलकत्ता में किसने आत्मीय सभा की स्थापना की थी? तो 1815 में राजा राम मोहन रॉय के द्वारा ही आत्मीय सभा की स्थापना की गई थी। राजा राम मोहन रॉय व डेविड हेयर हकिस किस संस्था से जुड़े थे? तो ये दोनों के दोनों जो है हिंदू कॉलेज से संबंधित थे, ये हिंदू कॉलेज से जुड़े थे। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो थियोसोफिकल सोसाइटी की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1875 में न्यूयॉर्क में। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना भारत में कब और कहाँ हुई? तो अट्ठारह में अडियार मद्रास में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना भारत में हुई थी। सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की? तो सत्यार्थ प्रकाश की जो रचना है वो की गई थी दयानंद सरस्वती के द्वारा। वेदों की ओर लौटो ये नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो वेदों की ओर लौटो ये नारा दिया गया था आपके दयानंद सरस्वती के द्वारा। रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ छियानवे सतानवे बेलूर कलकत्ता में रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो उसका जवाब है स्वामी विवेकानंद के द्वारा ही रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी। अलीगढ़ आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? तो अलीगढ़ आंदोलन सर सैयद अहमद खान के द्वारा चलाया गया था। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की नींव किसने डाली? तो इसकी नींव जो है वो सैयद अहमद खान के द्वारा ही डाली गई थी। युवा बंगाल आंदोलन के नेता कौन थे? तो युवा बंगाल आंदोलन के नेता थे हेनरी विवियन डेरोजियो। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी। वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ है? तो वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र पटना में है। भारत में दास प्रथा को कब अवैध घोषित किया गया था? तो 1843 में दास प्रथा को अवैध घोषित किया गया था। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की व्यवस्था किसके द्वारा की गई थी? तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा की व्यवस्था विलियम बेंटिक द्वारा की गई थी। वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह कथन किसका है? तो ये जो है स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा कहा गया है। इन्होंने ही कहा है कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है। महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? तो महाराष्ट्र का सुकरात महादेव गोविंद राणादेव को कहा जाता है। विवेकानंद किस स्थान पर विश्व धर्म सम्मेलन में प्रसिद्ध हुए?
तो शिकागो में अपने भाषण के कारण, जो उन्होंने भाषण वहाँ दिया हुआ था, उसके कारण विवेकानंद प्रसिद्ध हुए थे। संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? तो संवाद कौमुदी पत्र के संस्थापक थे आपके राजा राम मोहन रॉय। तत्व रंजनी सभा, तत्व बोधिनी सभा व तत्व बोधिनी पत्रिका किससे संबंधित है? तो ये सब की सब जो पत्रिकाएं हैं वो देवेंद्र नाथ टैगोर से संबंधित हैं। प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुई थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना वो केशव चंद्र की प्रेरणा के थ्रू ही हुई थी, उन्हीं की प्रेरणा पर प्रार्थना समाज की स्थापना की गई थी। वामा बोधिनी पत्रिका महिलाओं के लिए किसने निकाली थी? तो वामा बोधिनी पत्रिका ये निकाली गई थी केशव चंद्र सेन जी के द्वारा। शारदामणि कौन थी? तो शारदामणि जो थी वो रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी। कूका आंदोलन किसने चलाया था? तो कूका आंदोलन आंदोलन जो है वो गुरु राम सिंह के द्वारा चलाया गया था। 1956 ईस्वी में कौन सा धार्मिक कानून पारित हुआ था? तो 1956 में कौन सा धार्मिक कानून पारित हुआ था? इस कानून का नाम था धार्मिक अयोग्यता कानून, ठीक है, तो 1956 में पारित हुआ था। महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? तो इसका जवाब है गोपाल हरि देशमुख जी को ही महाराष्ट्र के लोकहितवादी कहा जाता है। ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ब्रह्म समाज जो है वो एकेश्वरवाद पर आधारित है, एकेश्वरवाद पर वो आधारित है, याद रखिएगा। देव समाज की स्थापना किसने की? तो देव समाज की जो स्थापना की गई है वो की गई थी शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा। राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक थे शिवदयाल साहब। फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक कौन था? तो फेबियन आंदोलन की प्रस्तावना जो दी गई थी वो दी गई थी एनी बेसेंट के द्वारा। बीसवीं सदी के आरंभिक दशक में आरंभ होने वाला आंदोलन कौन सा था? तो बीसवीं सदी के आरंभिक दशक में जो आंदोलन शुरू हुआ था उसका नाम था अहरार। भारत समाज सेवक की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी? तो भारत समाज सेवक की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा की गई थी। सिख गुरुद्वारा अधिनियम कब पारित हुआ था? तो सिख गुरुद्वारा अधिनियम 1925 ईस्वी में पारित हुआ था। रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम क्या था? तो रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय।
डॉक्टर एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष कब बनी? तो एनी बेसेंट जो है 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी और ये पहली महिला थी जो कि कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी उस समय। शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में स्वामी विवेकानंद ने कब भाग लिया था? तो शिकागो का जो विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था उसमें अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद जी ने भाग लिया था। प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस की रचना किसने की? तो प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस की रचना जो है वो राजा राम मोहन रॉय जी के द्वारा की गई थी। राजा राम मोहन रॉय की फारसी पुस्तक कौन सी थी जिसका प्रकाशन 1809 में हुआ था? तो उस किताब का नाम था तुहफतु उल मुवाहिदीन। तुहफतु उल मुवाहिदीन उस किताब का नाम था जो 1809 में प्रकाशित हुई थी। वेदांत कॉलेज की स्थापना किसने की? तो वेदांत कॉलेज की स्थापना जो है वो रावी राजा राम मोहन रॉय के द्वारा की गई थी। राजा राम मोहन रॉय को किसने युगदूत कहा है? तो सुभाष चंद्र बोस ने ही राजा राम मोहन रॉय जी को युगदूत कहा था। तो ये थे आज के कुछ Important क्वेश्चंस जो कि हमने जो समाज सुधार आंदोलन से संबंधित थे। उनके फाउंडर भी हमने यहाँ पे कवर किए हुए हैं और जो भी उनके द्वारा मूवमेंट्स चलाए गए थे वो भी हमने यहाँ पे कवर किए हुए हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो उनके संग जो एसएससी और रेलवे के एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत Important है और इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं हंड्रेड परसेंट। मिलते कल की वीडियो में। कल हम करेंगे महात्मा गांधी जी से संबंधित कुछ Important Question.